नमस्कार दोस्तों, JP Stenography यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। यह Dictation 80 शब्द प्रति मिनट का होगा, जो कि Legal dictation रहेगा। 10 सेकंड बाद स्टार्ट किया जाएगा। दोस्तों, इस Dictation का पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। रेडी स्टार्ट। आपराधिक प्रकीर्ण रिट याचिका संख्या सात हजार तिरानवे बट्टे दो हजार उन्नीस में इलाहाबाद उच्च न्यायालय द्वारा पारित उस आक्षेपित निर्णय और आदेश से व्यथित और असंतुष्ट महसूस करते हुए मूल रिट याचिकाकर्ता के वर्तमान अपील दायर की है, जिसके द्वारा उच्च न्यायालय ने अपीलकर्ता मृतक सत्यवीर उर्फ कल्लू की मां द्वारा दायर की गई उक्त रिट याचिका को खारिज कर दिया था, जिसमें अपीलकर्ता ने सचिव उत्तर प्रदेश राज्य लखनऊ द्वारा तेरह दो दो हज़ार उन्नीस को पारित आदेश को चुनौती दी थी, जिसके तहत उन्होंने मुकदमा अपराध संख्या एक हज़ार उनसत्तर बटे दो हज़ार चौदह में C B C I D द्वारा आगे अन्वेषण करने का आदेश दिया था। संक्षेप में वर्तमान अपील के तथ्य निम्नानुसार हैं। यह कि अपीलकर्ता के पुत्र सत्यवीर उर्फ कल्लू की अज्ञात व्यक्तियों द्वारा हत्या कर दी गई थी। अपीलकर्ता के दामाद संजीव ने श्रीमती अंजू और दो अज्ञात व्यक्तियों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कराई थी। पुलिस निरीक्षक बड़ौत जिला बागपत द्वारा विवेचना की गई, जिन्होंने एक तीन दो हज़ार पंद्रह को दो व्यक्तियों के खिलाफ आरोप पत्र प्रस्तुत किया, जिस पर इकतीस तीन दो हज़ार पंद्रह को विद्वान मजिस्ट्रेट द्वारा संज्ञान लिया गया था। उसके बाद अपीलकर्ता के परिवाद प्रार्थना पत्र पर जिला अपराध शाखा को विवेचना सौंप दी गई। अश्विनी कुमार यहाँ प्रतिवादी संख्या आठ, जिसमें प्रतिवादी संख्या नौ का पुत्र और श्रीमती अंजू यहाँ प्रतिवादी संख्या ग्यारह के खिलाफ दो बारह दो हज़ार सोलह को एक पूरक आरोप पत्र दायर किया गया था।
विद्वान मजिस्ट्रेट ने 21 बारह 2016 को इसका संज्ञान लिया। उसके बाद प्रतिवादी संख्या आठ अर्थात अश्विनी कुमार ने मुकदमा अपराध संख्या एक हज़ार उनसत्तर बट्टे दो हज़ार चौदह से उत्पन्न प्रकरण संख्या सात हज़ार छः सौ छब्बीस बटे दो हज़ार सोलह की पूरी आपराधिक कार्यवाही को रद्द करने के साथ साथ दो बारह दो हज़ार छः दिनांकित आरोप पत्र को रद्द करने के लिए उच्च न्यायालय के समक्ष निरस्त करने की याचिका दायर की। उच्च न्यायालय ने पाँच सात दो हज़ार सत्रह को उक्त प्रार्थना पत्र को खारिज कर दिया। पाँच सात दो हज़ार सत्रह के आदेश से व्यथित होने के कारण प्रतिवादी संख्या आठ अश्विनी कुमार विशेष अनुमति याचिका आपराधिक संख्या पाँच सौ निन्यानवे बटे दो हज़ार सत्रह के माध्यम से इस न्यायालय के समक्ष आया, जिसे इस न्यायालय ने चौबीस आठ दो हज़ार अठारह को खारिज कर दिया। इस न्यायालय ने दिनांक पंद्रह नौ दो हज़ार सत्रह के आदेश द्वारा प्रतिवादी संख्या आठ को दी गई अंतरिम सुरक्षा को भी समाप्त कर दिया। विद्वान मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट बागपत ने दिनांक आठ नौ दो हज़ार अठारह के आदेश द्वारा प्रतिवादी संख्या आठ के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी किया। उसके बाद और प्रतिवादी संख्या आठ के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी किए जाने के बाद आरोपी अश्विनी कुमार की मां ने सीबीसीआईडी को अन्वेषण विवेचना स्थानांतरित करने के लिए उत्तर प्रदेश राज्य के सचिव को दिनांक तेईस एक दो हज़ार उन्नीस को एक आवेदन दिया। अन्य बातों के साथ साथ इस आधार पर कि प्रतिवादी संख्या आठ को दो गवाहों के बयानों के आधार पर अभियुक्त बनाया गया है, जो वास्तव में जेल में थे और इसलिए उनके बयानों पर विश्वास नहीं किया जा सकता है।
दिनांक तेरह दो दो हज़ार उन्नीस के आदेश द्वारा सचिव उत्तर प्रदेश राज्य लखनऊ ने सीबीसीआईडी द्वारा आगे के अन्वेषण का आदेश दिया। सचिव गृह द्वारा सीबीसीआईडी को अन्वेषण स्थानांतरित करने के आदेश को वर्तमान याचिका के माध्यम से उच्च न्यायालय के समक्ष चुनौती दी गई थी। आक्षेपित निर्णय और आदेश द्वारा उच्च न्यायालय ने रिट याचिका को यह कहते हुए खारिज कर दिया है कि विद्वान मजिस्ट्रेट को सूचित करने के बाद आगे के अन्वेषण विवेचना का आदेश दिया गया था और इसलिए सचिव गृह द्वारा आगे की विवेचना करने का निर्देश देने वाले आदेश में कोई त्रुटि नहीं है। उच्च न्यायालय द्वारा पारित आक्षेपित निर्णय और आदेश वर्तमान अपील का विषय है। विद्वान वरिष्ठ अधिवक्ता सुश्री विभा दत्ता मखीजा अपीलकर्ता की ओर से पेश हुई हैं और विद्वान वरिष्ठ अधिवक्ता श्री एस नागामुथु और श्री रामेश्वर सिंह। स्टॉप।